स्वास्थ्य क्रांति, भूमिका, अगला बड़ा परिवर्तन। बीसवीं शताब्दी में मोटर गाड़ियों, हवाई यात्राओं, पर्सनल कंप्यूटर और परिवार नियोजन जैसी चीज़ों ने हमारे जीवन में क्रांति ला दी। इन मामलों में प्रारंभिक खोजों ने शुरुआती दौर में जोखिम उठाने वाले उद्यमियों और निवेशकों के जीवन में नए साम्राज्य तथा अभूतपूर्व निजी संपत्तियों का रास्ता खोल दिया। 21वीं सदी का अगला बड़ा परिवर्तन अभी शुरू ही हुआ है और यह अगले दस सालों में हमारी ज़िंदगी में क्रांति ला देने और अपार दौलत बनाने की नई संभावनाओं का ऐसा ही वादा करता है। यह अगला बड़ा परिवर्तन है स्वास्थ्य क्रांति। यह पुस्तक किसी सनक या चलन के बारे में नहीं है। यह तो भोजन करने, व्यायाम करने, सोने, काम करने, बचत करने, बूढ़े होने और हमारी ज़िंदगी के लगभग हर पहलू में नवीनता तथा अनंत ज़रूरत भरने के बारे में है। स्वस्थ रहने की इच्छा हमारे फैसलों पर पहले ही हावी हो चुकी है, जिनमें सुबह इस्तेमाल होने वाले टूथपेस्ट तथा शैम्पू से लेकर दिन भर में खाए जाने वाले खाद्य पदार्थों और रात का बिस्तर तथा सौंदर्य प्रसाधन भी शामिल हैं। हम अपने उत्पादों से अधिक सुरक्षा की मांग करते हैं। हम इनसे अधिक बचाव भी चाहते हैं। हालाँकि हम इस जन जागरूकता की बढ़ती ज़रूरत के सिर्फ़ शुरुआती दौर में हैं, क्योंकि अधिकांश लोग अब भी यह नहीं जानते कि उनकी साधारण पसंद किस तरह उनके स्वास्थ्य पर असर डाल रही है। कितने ही स्वास्थ्य उत्पाद और सेवाएँ बाज़ार में अब भी सुलभ नहीं है। इस पुस्तक में उभरते स्वास्थ्य उद्योग से वित्तीय और निजी तौर पर लाभान्वित होने संबंधी सभी ज़रूरी जानकारियों के बारे में विस्तार से बताया गया है। मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरह इस विशाल अवसर पर अपना दांव पेश करें, किस तरह इस नवपूर्ण जीवन उद्योग में जगह बनाएँ, जिससे आप खुद को न केवल बेहद अमीर बल्कि अविश्वसनीय तौर पर सुखी भी बना सकते हैं। अगला बड़ा कदम, जब हेनरी फोर्ड ने पहली बार ऐसी मोटर गाड़ियों की बड़ी संख्या में उत्पादन शुरू किया जो आम आदमी की पहुँच में थी, तो कई लोगों ने इस विचार की यह कहकर खिल्ली उड़ाई थी कि इन्हें कौन खरीदेगा। उस वक्त मोटर गाड़ियाँ चलाने लायक बहुत कम पक्की सड़कें थी, गैसोलीन स्टेशन का अस्तित्व ही नहीं था और अधिकांश लोग अपने कार्यस्थल से पैदल दूरी तक ही जाते थे। लेकिन उत्पाद के प्रचुर उत्पादन के साथ साथ यह जरूरत बढ़ गई। लोग उपनगरीय इलाकों में जाकर रहने लगे और उन्हें कारों की जरूरत पड़ने लगी। उसी दौरान साथ साथ गैसोलीन स्टेशन भी खुलने लगे। जल्द ही दफ्तर जाने या दैनिक ज़रूरतों की खरीदारी के लिए कार ज़रूरत बन गई।
क्या होता अगर तब आपको यह बताया जाता कि हेनरी फोर्ड का मॉडल टी सिर्फ़ एक नया उत्पाद नहीं, बल्कि वैश्विक अर्थव्यवस्था के पूर्णतया दस खरब डॉलर के नए क्षेत्र का उदय है। क्या होता अगर तब आपको यह बताया जाता कि अगले सौ सालों में पचास करोड़ कारें सड़कों पर होंगी, जो गैसोलीन स्टेशन, सड़क निर्माण, टायर बदलने, उपनगरीय इलाकों में गृह निर्माण और फास्ट फ़ूड रेस्तरा के दस खरब डॉलर के सहायक उद्योग को जन्म देगी। क्या आपने इस विचार को स्वीकार किया होता? यह देखते हुए कि उन दिनों न सड़कें थी, न गैसोलीन स्टेशन थे, लोग सुविधाजनक नज़दीकी जगहों पर हफ़्ते के छः दिन कम तनख्वाह पर काम करते थे। उनके पास हर रविवार को गाँव तक सैर करने का भी वक्त नहीं हुआ करता था। इस विचार को स्वीकारने के लिए आपको भी दूरदर्शिता दिखाते हुए हफ़्ते में पाँच दिन, चालीस घंटे काम और स्वैच्छिक आय बढ़ाने के बारे में सोचना पड़ता। लेकिन मान लीजिए, आप अपनी दोषदर्शिता से उबर जाते और हेनरी फोर्ड तथा अन्य के नए स्वचालित शक्ति वाले वाहनों को खरबों डॉलर के उद्योग की शुरुआत के रूप में देखते। ऐसे में आप जोखिम उठाने वाले उद्यमी या निवेशक के रूप में अपना दांव कहाँ लगाते? यह गैसोलीन या डीजल कारों पर होता या इलेक्ट्रिकल गाड़ियों पर? आपका दांव सड़क निर्माण पर होता या टायर जैसे बदले जा सकने वाले अन्य पुर्जों पर या फिर रिहायशी इलाकों के विकास पर? और इसी तरह महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए अगर एक बार इनमें से कोई एक क्षेत्र चुन लेते तो खास तौर पर आप क्या दावा पेश करते? हाल ही की बात है, उन्नीस सौ इक्यासी में नवनिर्मित पर्सनल कंप्यूटर आईबीएम पीसी के आने से आश्चर्यजनक रूप से विशाल उद्योग का जन्म हुआ, जिसमें एप्पल एवं रेडियो कैश के प्रतिस्पर्धी मॉडल भी मौजूद हैं। संभवतः अधिकांश लोग यह अनुमान नहीं लगा पाए कि ये सिर्फ़ एक उत्पाद नहीं, बल्कि विश्व अर्थव्यवस्था के एक और खरबों डॉलर के क्षेत्र का आगाज़ था। यह तेज़ी से बढ़ता एक ऐसा क्षेत्र था, दस साल के कम समय में ही पर्सनल कंप्यूटर की बिक्री ने अमेरिका में मोटर कार की बिक्री को पछाड़ दिया। जो बदलाव पहले सौ साल या उससे अधिक समय में होते थे, हमारी आधुनिक अर्थव्यवस्था में वे अब दस साल या उससे भी कम समय में होने लगे। क्या आप Bill Gates, Michael Dell, Jeff Bezos और अनगिनत अन्य की तरह पर्सनल कंप्यूटर को 10 खरब डॉलर उद्योग की संभावना के तौर पर देखकर इसके किसी हिस्से पर अपना दाव भी लगा पाते? स्वचालित गाड़ियाँ और निजी कंप्यूटर अपने समय के दो विपरीत ध्रुव थे। आखिर घोड़ों और बग्घी के दौर में लोगों के लिए ऐसी गाड़ियों को स्वीकारना मुश्किल था जो खुद की शक्ति से चले। इसी तरह कमरे के आकार के बड़े कंप्यूटर के दिनों में कौन यह कल्पना आसानी से कर सकता था कि कोई कंप्यूटर व्यक्तिगत भी हो सकता है। ऐतिहासिक रूप में खास खास नए उत्पाद नई नई वैज्ञानिक खोजों की बदौलत उपलब्ध हुए।
इन नई खोजों से ही उत्पाद आसानी से लोगों तक पहुँचने लगे। लोगों को मोटर गाड़ियों और पर्सनल कंप्यूटरों की इनकी उपलब्धता से पहले ज़रूरत नहीं थी। यह ठीक उसी तरह है जिस तरह हमें आज एक ग्रह से दूसरे ग्रह जाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार उपलब्ध होने के बाद ये सिर्फ़ नए उत्पाद से बढ़कर रोज़मर्रा के काम और जीवन की पूर्ण आवश्यकता बन जाई। इन दो नए और बहुत से अन्य उत्पादों में ऐसा क्या खास था जिससे इन्हें रातों रात सफलता मिल गई? क्या ऐसा कोई प्रमाण था जिससे यह पूर्वाभास हो कि ये हमारी ज़िंदगी के हर पहलू पर छा जाने वाले हैं? उन लक्षणों को जानकर संभवतः आप दूसरे फ़ायदेमंद उद्योगों के बारे में अनुमान लगा सकेंगे। दरअसल, उभरते व्यापक उद्योगों के पाँच अलग अलग लक्षण हैं, जिनके बारे में मैं आपको कुछ देर में बताऊँगा। लेकिन पहले मैं स्वास्थ्य और उसकी अवश्यंभावी उन्नति के कारणों की समझ की जटिल विचारधारा के बारे में बताना चाहता हूँ। खरबों डॉलर के स्वास्थ्य उद्योग की परिभाषा। हम अभी अगले खरबों डॉलर के उद्योग की बहुत शुरुआती अवस्था में हैं। एक ऐसा उद्योग जो हमारे जीवन के लगभग हर पहलू को प्रभावित करेगा और 10 साल के भीतर 10 खरब डॉलर की बिक्री के आंकड़े को छू लेगा। लेकिन यह आज उतना ही अपरिचित है जितना 1908 में ऑटोमोबाइल उद्योग था या 1981 में कंप्यूटर उद्योग था। ऑटोमोबाइल उद्योग रसायन विज्ञान, धातु शोधन विज्ञान और यंत्र विज्ञान की नई वैज्ञानिक खोजों की उपज था। पर्सनल कंप्यूटर उद्योग भौतिकी एवं द्विआधारी गणित की वैज्ञानिक उन्नति का नतीजा था। यह अगला खरबों डॉलर का उद्योग जीव विज्ञान और कोशिकीय जीव रसायन विज्ञान में नई वैज्ञानिक खोजों से उन्नति कर रहा है। स्वास्थ्य उद्योग फ़िलहाल जीवन के सर्वाधिक गूढ़ विषयों में एक से जूझ रहा है। यह है मानव अस्तित्व, उम्र और जीवन शक्ति के कुछ शेष रहस्यों को सुलझाना, जिन पर तकनीक को अभी भी अपना मुकाम बनाना बाकी है। स्वास्थ्य उद्योग को परिभाषित करने और उसकी संभावनाओं को पहचानने के लिए हमें सबसे पहले इसे संबंधित समान तकनीक पंद्रह खरब अमेरिकी डॉलर का स्वास्थ्य सेवा उद्योग पर आधारित उद्योग से अलग करना होगा। अमेरिकी अर्थव्यवस्था का लगभग सातवां हिस्सा, यानी करीब पंद्रह खरब डॉलर, स्वास्थ्य सेवा उद्योग को समर्पित है। दरअसल स्वास्थ्य सेवा एक गलत नाम है, क्योंकि वास्तव में अर्थव्यवस्था का यह सातवां हिस्सा बीमारी व्यवसाय को समर्पित है। शब्दकोश में इसका अर्थ है बुरा स्वास्थ्य, बीमारी, कोई अनियमितता, कमज़ोरी या खराब हालत या कोई खास बीमारी। अगले दस सालों में अमेरिकी अर्थव्यवस्था दस खरब डॉलर के एक और अतिरिक्त व्यवसाय को समर्पित होगी। यह व्यवसाय है स्वास्थ्य उद्योग, जिसका नाम अभी लोगों के लिए अनजान है। शब्दकोशों में इसका अर्थ है अच्छे स्वास्थ्य में होने की गुणवत्ता या अवस्था, विशेषतः सक्रियात्मकता के दृष्टिकोण से महत्व जोड़ा गया है। इस बिंदु से आगे मैं निम्न परिभाषाओं का इस्तेमाल करूँगा। बीमारी उद्योग, स्वास्थ्य उद्योग। इस पुस्तक को कैसे पढ़ें? इस पूरी पुस्तक में मैंने उन महत्वपूर्ण बिंदुओं को विशेष तवज्जो दी है, जिनकी आवश्यकता आपको अपने परिवार, सहयोगियों, मुवक्किलों, ग्राहकों, निवेशकों और साझेदारों को इस नए उद्योग के बारे में वर्णन करने के लिए होगी। पहले अध्याय में मैंने अगले दस सालों के लिए स्वास्थ्य उद्योग पर अपना दृष्टिकोण बताया है। जब मैंने इस पुस्तक के लिए शोध शुरू किया तो मैंने स्वास्थ्य उद्योग की मौजूदा चीज़ों के बारे में सोचा। फिटनेस क्लब, विटामिन और इसी तरह की चीज़ें, जो पहले ही अमेरिका में कुछ खरब डॉलर का व्यवसाय कर रहे हैं। मुझे यह जानकर आश्चर्य हुआ कि इसकी बिक्री पहले ही 200 अरब डॉलर पहुँच चुकी है। इसमें 70 अरब डॉलर की विटामिन बिक्री और 24 अरब डॉलर के फिटनेस क्लब शामिल है और अभी सिर्फ़ कुछ लोग इस स्वास्थ्य के बारे में जानते हैं। कल्पना कीजिए तब क्या होगा जब ज़्यादा लोग यह जानने लगेंगे कि स्वास्थ्य उनके जीवन की गुणवत्ता और दीर्घायुता बढ़ा सकता है। दूसरे अध्याय में मैंने समझाया है कि यह स्वास्थ्य के तारतम्य में किस तरह काम करती है। मैंने यह भी समझाया है कि मांग की नियमित वृद्धि कैसे हो सकती है। मैं दिखाऊँगा कि आज की 200 अरब डॉलर की मांग किस तरह आइसबर्ग की नोक की तरह है और ये नए उत्पाद तथा सेवाएँ हमारी अर्थव्यवस्था में 10 खरब डॉलर के नए क्षेत्र की शुरुआत का प्रतिनिधित्व करते हैं। तीसरे अध्याय में आप सीखेंगे कि किस तरह हमारा वर्तमान कृषि व्यवसाय तथा खाद्य उद्योग मोटे और भारी भरकम उपभोक्ताओं को लगातार खपत बढ़ाने की खातिर लक्ष्य बनाता है, जिसके कारण अमेरिका में स्वास्थ्य का संकट पैदा हो गया है। इस देश की इकसठ प्रतिशत आबादी मोटापे का शिकार हो चुकी है और 27 प्रतिशत लोग चिकित्सकीय रूप से मोटापे का शिकार हैं। यह संख्या 1980 से दोगुनी हो चुकी है और पिछले चार सालों में 10 प्रतिशत बढ़ चुकी है। अन्य विकसित देश, खासतौर पर यूरोपीय समुदाय भी बहुत पीछे नहीं है। फिर चौथे अध्याय में आप सीखेंगे कि इस वजह ने किस तरह हमारे समय के सबसे बड़े व्यवसायिक अवसरों में से एक के रास्ते खोल दिए हैं। इसमें शामिल है उपभोक्ताओं को शिक्षित करना, उन्हें स्वास्थ्यजनक भोज्य, ज़रूरी विटामिन और अतिरिक्त पूरक पदार्थ उपलब्ध कराना जो हमारे आधुनिक भोजन में नहीं होते। अतीत में सेहत और बीमारी उद्योग का एक बहुत बड़ा हिस्सा स्वास्थ्य के साथ जुड़ा था। पिछली शताब्दी की शुरुआत में टीकों और एंटीबायोटिक्स की तकनीकी प्रगति की बदौलत कई बीमारियों जैसे छोटी माता, टाइफाइड, टीबी, पोलियो के बचाव विकसित कर लिए गए हैं, जो मानवता की इस युग पर लगाम है। यह अतीत की बात है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अधिकतर चिकित्सकीय उपचारों दरअसल ऐसा बीमा कंपनियाँ और अंततः कर्मचारी के लिए थर्ड पार्टी पैसा दे रही है। अब ज़्यादा कंपनियाँ अपने कर्मचारियों के स्वास्थ्य पर दीर्घकालीन दाव नहीं लगा रही है।
अगर आप स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र के इस सातवें हिस्से में हैं तो पांचवा अध्याय स्वास्थ्य उद्योग में कुछ चिकित्सकीय पेशेवरों के लिए उभरती उद्यमी संभावनाओं की पड़ताल करेगा। स्वास्थ्य उत्पाद और सेवाओं पर लोगों द्वारा स्वेच्छा से अपना पैसा खर्च करना, सलाहकारों की मर्ज़ी से दुखी ग्राहकों पर किसी थर्ड पार्टी के मार्फत खर्च करने से बेहतर होगा। छठे अध्याय में आप सीखेंगे हमारा नियोक्ता आधारित स्वास्थ्य सेवा बीमा तंत्र ढहने की कगार पर क्यों है और आप अपनी तथा अपने परिवार की सुरक्षा के लिए क्या कर सकते हैं। पिछले दशकों में लगातार बढ़ती अर्थव्यवस्था के बावजूद अमेरिका में निजी दिवालियापन की अर्जी देने वालों के मामले दुगने हो गए हैं। इनकी संख्या सन 1990 में साढ़े सात लाख थी, जो 1999 में बढ़कर लगभग 15 लाख तक पहुँच गई। इसका बहुत बड़ा कारण परिवार में चिकित्सकीय दुर्गति होना पाया गया है। फिर सातवें अध्याय में आप सीखेंगे कि किस तरह वर्तमान बीमारी आधारित तंत्र से बाहर निकलकर आप एक साल में हज़ारों डॉलर बचा सकते हैं और आपको दीर्घकालीन स्वास्थ्य तथा जीवंतता के लिए स्वास्थ्य उत्पाद और सेवाओं पर खर्च करने की ज़रूरत है। इनमें कुछ विकास आज आपको उकसाने वाले दिख सकते हैं, लेकिन ये आने वाले नए स्वास्थ्य उत्पादों और सेवाओं की तुलना में फीके पड़ जाएँगे। 1908 के मोटर गाड़ी उद्योग या 1981 के पर्सनल कंप्यूटर की तरह ही बेहतरीन नए उत्पाद और सेवाएँ तो अभी भी प्रयोगशालाओं में हैं और ये अगले कुछ सालों में बाज़ार में आ जाएँगे। इन दिनों मुँह में पाए जाने वाले थोड़े से अंश से किसी व्यक्ति के डीएनए का परीक्षण संभव है और यह पता लगाया जा सकता है कि उसके भीतर किसी खास बीमारी के पनपने की आशंका तो नहीं है। इस जानकारी का इस्तेमाल कर एक स्वास्थ्य उद्यमी खास किस्म के व्यायाम, विटामिन, भोजन तथा अतिरिक्त पूरक पदार्थ आधारित थेरेपी का लक्ष्य बना सकता है। इस तरह वह उपभोक्ता के जीवन की गुणवत्ता और उम्र दोनों में इजाफा कर सकता है। नई तकनीक पर आधारित किसी भी उद्योग में नियमित रूप से दौलत वे बना रहे हैं जो उत्पाद और सेवाएँ वितरित करते हैं, न कि वे जो उन्हें बनाते हैं। ऐसा आंशिक रूप से इसलिए होता है क्योंकि तेज़ी से विकसित होती किसी भी तकनीकी क्षेत्र में आज की सीडी रोम डिस्क आने वाले कल की आठ ट्रैक टैप है और सिर्फ़ वितरक ही पूरी दृष्टता से किसी खास तकनीक को छोड़ तुरंत नए और अधिक दक्ष उत्पाद को अपनाने में सक्षम होते हैं। लेकिन ऐसा अक्सर निम्न कारण से होता है, जैसा कि आप अध्याय आठ में सीखेंगे। अध्याय आठ में आप यह भी सीखेंगे कि हाल ही में वितरण की संभावनाओं की प्रकृति बदली है। यह अब उत्पादों के भौतिक वितरण से बदलकर उनके बौद्धिक रूप से जानकारियों के वितरण में तब्दील हो गई है।
सन 1999 में सैम वाल्टन लोगों को वही चीज़ें वितरित कर जो कि वे पहले से जानते थे कि उन्हें चाहिए, दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए। हालाँकि वर्ष 1999 आते आते जेफ बेजोस अमेज़न ग्राहकों को ऐसे उत्पादों के बारे में सिखाकर टाइम मैगजीन के मैन ऑफ़ द ईयर चुने गए, जिनके बारे में ग्राहक जानते तक नहीं थे कि ये चीज़ें अस्तित्व में भी हैं। यह बात कहीं भी इतनी सही नहीं है जितनी कि उभरते हुए स्वास्थ्य उद्योग में। एक ऐसा उद्योग जिसमें उत्पादों तथा सेवाओं की अधिकांश लागत उसके वितरण पर निर्भर करती है और जिसमें भावी उपभोक्ताओं की बड़ी तादाद को तब तक यह भी मालूम नहीं होता कि उत्पाद अस्तित्व में है भी। मान लीजिए, मैं आपको सन 1845 में ही कैलिफ़ोर्निया में सन अठारह में होने वाली स्वर्ण दौड़ के बारे में बताता। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप अमीर बनने के लिए कितने प्रेरित होते और इस बात से भी नहीं कि कैलिफ़ोर्निया जाने के लिए आप कितनी कड़ी मेहनत करते, लेकिन आप एक धेला भी नहीं कमा सकते थे। जब तक आपको यह पता नहीं होता कि वहाँ पहुँचने के बाद आपको भाग्य कहाँ आजमाना है। सच तो यह है कि सोने की खोज में अपनी ज़िंदगी लगा देने वाले बहुत कम तथाकथित खदान मालिक अमीर बन पाए। कैलिफ़ोर्निया की स्वर्ण दौड़ में दौलत बनाने वाले वे लोग थे जिन्होंने पहले से आजमाई अपने हुनरों और संबंधों का इस्तेमाल स्वर्ण उद्योग में उत्पाद व सेवाएँ मुहैया कराने में किया। हेनरी वेल्स और जॉर्ज फार्गो जैसे लोग, जिन्होंने खदान मालिकों के लिए बैंकिंग और तेज यातायात सेवाओं के लिए वेल्स फार्गो कंपनी बनाई। हम अपने जीवन में अब तक जो करते आए हैं, उसी आधार पर हमारी आनुवंशिक काबिलियतें, कार्यदक्षता और निजी संबंध तय होते हैं। अध्याय नौ में आप यह सीखेंगे कि इस दस खरब डॉलर के स्वास्थ्य उद्योग में किस जगह आपको अपना दावा करना चाहिए। विस्तृत उद्योग की पाँच विभिन्न विशेषताएँ। दरअसल निवेशक और उद्यमी जानते हैं कि गुजरते झोंके और दीर्घकालीन रुझाव में भेद कैसे किया जाए। विस्तृत उद्योगों की पाँच विभिन्न विशेषताएँ होती हैं, जिनके बारे में मैं आपको बताने का वादा कर चुका हूँ। आइए इन विशेषताओं पर एक नज़र डालें और उभरते स्वास्थ्य उद्योग के मद्देनज़र प्रत्येक का विश्लेषण करें। अधिकांश लोग हेनरी फोर्ड को 1908 में उनके मॉडल टी के साथ उभरते ऑटोमोबाइल उद्योग के खोजकर्ता के रूप में जानते हैं। हालाँकि कारें दशकों से मौजूद थी, लेकिन रईसों के मन बहलाने के खिलौने के रूप में। फोर्ड की वास्तविक खोज थी नई तकनीकों का इस्तेमाल करते हुए एक ऐसी कार बनाना। उनके शब्दों में ही, जो इतनी कम कीमत में मिले कि उसे अच्छी तनख्वाह न पाने वाला व्यक्ति भी खरीद सके। ठीक ऐसी ही कहानी रेडियो, टीवी, रेस्तरा, जेट हवाई जहाज़ की यात्राओं, VCR, fax machine, personal computer, email जैसी उन सभी खोजों के बारे में भी कही जा सकती है जो सर्वव्यापी हो गई और जिन्होंने हमारे जीने का तरीका बदल दिया।
ये सभी उत्पाद, जैसे कि ऑटोमोबाइल, शुरुआत में अमीरों के लिए बनने शुरू हुए, फिर आम जनता तक पहुँचने वाली कीमत पर निर्माण की जा सकने वाली आधुनिक तकनीक विकसित होते ही वे सर्वव्यापी हो गई। ये इतनी लोकप्रिय क्यों हो गई? इन उत्पादों या सेवाओं में अतिरिक्त रूप से ऐसा क्या जोड़ा गया जिनका तब तक अमीर ही सबसे अधिक, सबसे पहले लुत्फ लेते रहे? इन सभी उत्पादों और सेवाओं में खास से आम तक का सफ़र तय करते वक्त पाँच अलग अलग विशेषताएँ थी। नंबर एक, सामर्थ्य। सन 1976 में जब वीसीआर पहली बार बाज़ार में आया तो हर परिवार को एक वीसीआर की चाहत थी, लेकिन बहुत कम ही 1500 डॉलर की कीमत में इसे खरीद सकते थे। आधुनिक तकनीक ने इसकी कीमत घटाकर 100 डॉलर से भी कम कर दी। इसके बाद सन 1990 तक कई वीसीआर बेचे गए। उस वक्त अमेरिका के 101 मिलियन घरों में 121 मिलियन वीसीआर थे। कुछ मामलों में खासकर मोटर कार या एकल परिवार के घरों के लिए तेज़ी से आधुनिक होती तकनीक भी कीमतों को लोगों की पहुँच के भीतर नहीं कर सकी। लेकिन फिर एक नया उद्योग, कंज्यूमर फाइनेंस, उपभोक्ता को कर्ज देने के लिए उभरा, जिसने कीमतों को आसान मासिक किस्तों में बदल दिया। नंबर दो, पैर। कोई भी प्रचार किसी उत्पाद या सेवा को तब तक सर्वव्यापी नहीं बना सकता जब तक कि उसके पैर न हो। यह ऐसी काबिलियत है जिससे उत्पाद एक बार आम आदमी द्वारा अपनाए जाने के बाद बगैर प्रचार के सेल्फ से लोगों तक पहुँचता है। कार, टीवी और पर्सनल कंप्यूटर ऐसे ही उत्पाद हैं जिन्हें दूसरों को आनंद उठाते देख लोग तुरंत पाना चाहते हैं। प्रचार कब्रिस्तान ऐसे उत्पादों से भरा पड़ा है जिनकी बिक्री प्रचार रुकते ही बंद हो गई। नंबर तीन, निरंतर खपत। आज किसी नए उत्पाद के बारे में ग्राहक को लुभाने के लिए प्रचार और विज्ञापन पर 100 डॉलर से ज़्यादा खर्च बैठता है और यह सिर्फ़ यह देखने के लिए होता है कि उसे यह उत्पाद पसंद है या नहीं। अगर वह उसे पसंद कर लेता है तो सफलता पाने के लिए उत्पाद व्यापार का हिस्सा बन जाता है, ताकि वह इसे लगातार खरीदता रहे। टेलीविज़न और रेडियो के लगातार इस्तेमाल से विज्ञापन बिक्री बढ़ी, जिससे अधिक प्रदर्शन हुआ, जिससे ज़्यादा टेलीविज़न और रेडियो बढ़े। एक उपभोक्ता हर पाँच साल में एक बार सौ डॉलर का एक वीसीआर खरीदता है, जो हर वीसीआर सालाना सैकड़ों डॉलर की कमाई करता है और रिकॉर्डेड टेप्स का किराया आता है। जब लोग एक नया पर्सनल कंप्यूटर लेते हैं तो फिर तुरंत ही एक प्रिंटर चाहते हैं, एक बेहतर मॉनिटर, तेज इंटरनेट कनेक्शन और बस यह बढ़ता जाता है। सर्वव्यापी उत्पादों को सफल होते रहने के लिए हमेशा निरंतर उपयोग होते रहना पड़ता है।
नंबर चार, सार्वभौमिक मांग। हमारे जीवन जीने का अंदाज बदलने वाला आम आदमी का व्यापार बनने, खासकर आज के ऊँचे तबके के पढ़े लिखे उपभोक्ता के लिए उत्पाद या सेवा ऐसी होना चाहिए जिसके बारे में पता चलते ही हर कोई उसे खरीदना चाहे। दरअसल, आज हर कोई एक कार, एक रेडियो या एक पर्सनल कंप्यूटर चाहता है, लेकिन हर कोई कयाक, साइकिल या एक आलीशान क्रूज नहीं चाहता। बहरहाल, सार्वभौमिक मांग का यह मतलब नहीं होता कि कोई चीज़ सार्वभौमिक उत्पाद हो गई हो। हर उपभोक्ता की ज़रूरतें अलग होती हैं, जो उसी उत्पाद श्रेणी में पूरी होनी चाहिए। हेनरी फोर्ड ने शुरुआत में एकमात्र सार्वभौमिक मॉडल बनाकर मॉडल टी मोटर कारों को लोगों की पहुँच में बनाया। वे अक्सर सेखी बघारते थे कि वे आपको एक कार बेचेंगे जिसका रंग आपकी पसंद का होगा। हालाँकि यह लंबे समय तक काली रही। हालाँकि 1920 में फोर्ड जनरल मोटर से मात खा गए, जब जीएम ने उच्च गुणवत्ता वाली कार विभिन्न रंगों में बाज़ार में लाना शुरू कर दी और मॉडल टी के बदलाव पसंद मालिकों को लगातार हर साल नए मॉडल उपलब्ध कराकर मांग को बरकरार रखने के लिए उकसाते रहे। नंबर पाँच, शीघ्र खपत। आज के समय में सर्वव्यापी बनना चाह रहे नए उत्पादों और सेवाओं के लिए यह सबसे बड़ी चुनौती है कि व्यस्त उपभोक्ताओं के पास इतना वक्त होना चाहिए कि वे उसका आनंद ले सकें। लोकप्रिय होते आज के ये सर्वव्यापी उत्पाद मनोरंजक होने के साथ दरअसल उपभोक्ता का समय भी बचाते हैं। मोटर कार या जेट विमान उन्हें तेज़ी से मंजिल तक पहुँचा देते हैं। वीसीआर पर वे कम वक्त में फ़िल्म देख सकते हैं, बजाय कि थिएटर जाने के। और पर्सनल कंप्यूटर चिट्ठियों को टाइपराइटर की तुलना में कम समय में तैयार कर देता है। स्वास्थ्य वह व्यापक उद्योग है जो कभी लुप्त नहीं होगा। कुछ समय पहले तक बहुत से स्वास्थ्य उत्पाद व सेवाएँ सिर्फ़ अमीरों के लिए ही उपलब्ध थे। इस तरह के उत्पादों और सेवाओं के बारे में पहली बार मुझे तब मालूम हुआ जब हम कैलिफ़ोर्निया के पैसिफिक पैलिसेड्स में अपना पारिवारिक बीच हाउस बना रहे थे। वहाँ मैंने गौर किया कि मेरे धनाढ्य और नामचीन पड़ोसी किस तरह अपने भोजन और स्वास्थ्य के प्रति संजीदा थे। स्वास्थ्य उपभोक्ता बनने के बाद मैंने पाया कि उच्च वर्गीय दायरे से बाहर बहुत से उत्पाद और सेवाएँ मिलना मुश्किल हो जाता है। इनमें रेस्तरा में स्वस्थ भोजन उपलब्ध कराने से लेकर होटल में जिम की सुविधा तक शामिल थे। आज परिस्थितियाँ बदलना शुरू हो गई हैं। हर दिन ज़्यादा से ज़्यादा रेस्तरा स्वस्थ भोजन परोसते हैं। नई व्यायाम सुविधाएँ खुल रही हैं और ज़्यादा विटामिन तथा विभिन्न अतिरिक्त पूरक पदार्थ मुख्य धारा के विज्ञापनों में जगह बना रही हैं।
लेकिन क्या स्थितियाँ इतनी बदल चुकी हैं कि स्वास्थ्य उद्योग उच्च वर्ग से आम वर्ग की तरफ़ छलांग लगाने के लिए तैयार है? इस सवाल के जवाब के लिए आइए हम सर्वव्यापी उत्पादों की पाँच विशेषताओं पर नज़दीकी नज़र डालें। यह देखें कि स्वास्थ्य उद्योग इनमें से प्रत्येक से किस तरह जुड़ा है। पहला, क्या स्वास्थ्य उत्पाद और सेवाएँ पहुँच के भीतर हैं? अब तक स्वास्थ्य और तरोताज़ा भोजन का एकमात्र तरीका यह था कि वह आपके हाथों से बना हो। रेस्तरा या तो महँगा, गरिष्ठ भोजन परोसते थे या डिब्बाबंद प्रसंस्कृत भोजन। आज पौष्टिक भोजन न सिर्फ़ पौष्टिक भोजन वाले रेस्तराओं में उपलब्ध है, बल्कि अधिकांश रेस्तराओं ने सही दरों के स्वास्थ्य विकल्प भी अपने मेन्यू में जोड़े हैं। जैसा कि आगे हम विस्तार से पड़ताल करेंगे कि दूसरे स्वास्थ्य क्षेत्रों में भी इसी तरह से कीमतों में गिरावट आई है। पर्सनल ट्रेनर अब एक घंटे में सिर्फ़ एक हस्ती के लिए काम करने के बजाय दर्जनों के लिए काम करते हैं। साथ ही गुणवत्तापूर्ण विटामिन और अतिरिक्त पूरक पदार्थ बाज़ार में तैयार उपलब्ध हैं। इन्हें आपको उगाने या मिश्रण करने की ज़रूरत नहीं होती। इसके अलावा जब स्वास्थ्य को जेब की पहुँच में लाने की बात आती है और बीमारी पर खर्च करने के लिए बचत का ज़रिया नहीं हो तो नई स्वास्थ्य बीमा योजनाएँ तेज़ी से उभर रही हैं, जिनसे स्वास्थ्य पर खर्च होने वाला पैसा अदा किया जा सकता है। दूसरा, क्या स्वास्थ्य उद्योग के भी उत्पाद बिना लगातार प्रचार सेल्फ से खुद बाहर आ सकेंगे? हर वक्त जब सफल स्वास्थ्य उपभोक्ता अपनी उम्र बताता है, कुछ शारीरिक व्यायाम करता है या वज़न घटाता है तो उसके मित्र और सहयोगी पूछना शुरू कर देते हैं कि वह युवा दिखने या ताकतवर बनने का या फिर सुडौल बनने के लिए क्या कर रहा है। निश्चित तौर पर उसका जवाब सवाल पूछने वाले को भी वही चीज़ें खरीदने पर मजबूर कर देता है। तीसरा, क्या स्वास्थ्य उद्योग के उत्पाद और सेवाओं की खपत लगातार बनी रहेगी? अपनी भिन्न प्रकृति के कारण विटामिन, व्यायाम, भोज्य पदार्थ और अन्य स्वास्थ्य उत्पाद तथा सेवाएँ संभवतः हमारी अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक लगातार इस्तेमाल होने वाले उत्पाद तथा सेवाएँ हैं। जब स्वास्थ्य उपभोक्ताओं को लगता है कि उन्हें किसी चीज़ से फ़ायदा पहुँचा है, वे इस उत्पाद या सेवा के कट्टर प्रशंसक बन जाते हैं। इस तरह वे अन्य स्वास्थ्य चीज़ों को आजमाने के लिए तैयार रहते हैं। मसलन, जब लोग व्यायाम से वज़न घटाना शुरू करते हैं, अक्सर संतुलित, अतिरिक्त पूरक पदार्थ और अन्य बेहतर स्वास्थ्यवर्धक भोजन तलाशने लगते हैं। चौथा, स्वास्थ्य उत्पादों और सेवाओं में सर्वव्यापी आकर्षण होता है। हर इंसान, चाहे वह कितना भी स्वस्थ और तंदुरुस्त हो, अधिक स्वस्थ और तंदुरुस्त बनना चाहता है। इसकी एक वजह यह भी है कि हमारे अच्छा और तंदुरुस्त महसूस करने की कोई सीमा नहीं है। लेकिन अधिकांशतः ऐसा इसलिए होता है क्योंकि स्वास्थ्य उद्योग के पास ही इंसान की बढ़ती उम्र की सार्वभौमिक समस्या का हल है। यह अपने उपभोक्ता को आँख बंद करके बढ़ती उम्र से ढलती काया को स्वीकार नहीं करने देता।
स्वास्थ्य उद्योग की अल्प और दीर्घकालीन संभावनाओं को आंकने की आखिरी और संभवतः सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि क्या उपभोक्ता के पास अधिकांश स्वास्थ्य उत्पादों और सेवाओं का उपभोग करने का पर्याप्त वक्त है? इस सवाल का जवाब हमारी पूरी अर्थव्यवस्था और स्वास्थ्य उद्योग का भविष्य तय करेगा। जैसा कि दूसरे अध्याय में विस्तार से बताया गया है कि हमारी आधुनिक अर्थव्यवस्था की वृद्धि उपभोक्ताओं द्वारा अपनी अतिरिक्त आमदनी ऐशो आराम के साधन पर किए जाने वाले खर्च पर निर्भर करती है, जो जल्दी ही उनकी ज़रूरत बन जाते हैं। ये उत्पाद या सेवाएँ अक्सर ऐसी चीज़ें होती हैं जो उनकी पैदाइश के समय अस्तित्व में नहीं होती। हालाँकि इन नए उत्पादों और सेवाओं की नज़दीकी पड़ताल विरोधाभास पैदा करती है, जिससे भविष्य में इस प्रगति पर रोक लग सकती है। हार्ले डेविडसन मोटरसाइकिलों से लेकर बगीचों के ट्रैक्टरों तक अधिकांश नए विलासितापूर्ण उत्पादों में बहुत बड़ी खामी यह है कि इनका आनंद लेने के लिए वक्त चाहिए। यह आधुनिक जीवन का एक बहुत बड़ा विरोधाभास है। हर साल उपभोक्ताओं के पास खर्च करने के लिए पैसा बढ़ता दिखाई दे रहा है, लेकिन उसका आनंद लेने के लिए उनके पास वक्त कम से कम बच रहा है। फुर्सती अमीर और मेहनतकश गरीब वाली पुरानी धारणाओं के ठीक उलट आज समाज के हर वर्ग में अतिरिक्त कमाई फुर्सत के समय के विरोधानुपात में है। कुछ साल पहले तक जब आप लोगों से पूछते थे, उन्होंने फला नया उत्पाद क्यों नहीं खरीदा तो अमूमन नपा तुला सा जवाब मिलता था कि वह उनकी पहुँच से बाहर है। आज आपको अधिकांश लोग यह कहते हुए मिलेंगे कि उनके पास पिछले हफ़्ते या महीने पहले खरीदे उत्पाद का इस्तेमाल करने के लिए वक्त नहीं है। इसके अलावा आज उपभोक्ताओं में शारीरिक उत्पाद के बनिस्बत मनोरंजन और सेवाओं की मांग ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। ये समय लेने वाली खरीदी मसाज से लेकर लग्जरी क्रूज और ओपेरा की टिकट तक की आपकी सीमा है। यह एक दिन के लिए 24 घंटे से लेकर साल के तीन सौ पैंसठ दिन तक कुछ भी हो सकती है। कुछ उपभोक्ता चाहते हैं कि उनके पास समय की कमी की मुख्य वजह ज़्यादा काम नहीं, अन्य फालतू गतिविधियाँ हैं। हमारी आधुनिक अर्थव्यवस्था उपभोक्ताओं की इन गैर आर्थिक सीमाओं में पिस कर रह जाएँगी। यदि हमारी तकनीक ऐसे उत्पादों और सेवाओं का निर्माण नहीं कर सकी जिनका आनंद उठाने के लिए बहुत ज़्यादा समय की ज़रूरत न पड़े। यह स्पष्ट है कि मोटर गाड़ियों और पर्सनल कंप्यूटर की तरह ही स्वास्थ्य चेतना भी हमारे जीवन को बदलने के बारे में है। इससे पहले कि मैं यह समझाऊं कि कैसे आप, यानी एक उद्यमी अतुलनीय प्रगति क्षमता वाले, इस विस्तृत और अनंत उद्योग से लाभ उठा सकते हैं, आइए पहले देखते हैं कि यह उद्योग कैसे शुरू हुआ और कितना विस्तार करेगा।
दोस्तों, उम्मीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ, वो आप तक आसानी से और तुरंत पहुँच जाए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।